Hello everyone, welcome on my your favourite YouTube channel IELTS के ऊपर। तो आज रिगार्डिंग बात करने वाले रीडिंग के बारे में। बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे, कमेंट आ रहे थे, सर रीडिंग में प्रॉब्लम है, रीडिंग में प्रॉब्लम है, कैसे करें, क्या करें, कुछ समझ में नहीं आता। तो मोस्टली मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं, आज तक जितना भी IELTS एग्ज़ाम में मैंने देखा है, बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट मैंने 7.5 लिसनिंग के अंदर, 6.5 स्पीकिंग में, 6.5 राइटिंग में, बट बात आती है जब रीडिंग की तो रीडिंग में स्टक हो जाते हैं 5.5। फिर कहते हैं सर फाइल नहीं लग रही कनाडा की, 15,500 दोबारा फिल करेंगे, दोबारा एग्ज़ाम देंगे। बहुत सारे लोगों बच्चों को यही नहीं पता कि राइटिंग की एंड स्पीकिंग की ई ओ आर फिल कर सकते हैं हम, रीडिंग की एंड लिसनिंग की कोई ई ओ आर फिल नहीं होती, ये ओनली कंप्यूटर चेक करता है। पहले इंडिया में चेक होता था, अब फॉरेन में चेक होता। तो गाइज बिल्कुल नॉर्मल तरीके से MCQ, true false not given का लिंक मैंने दे दिया है कमेंट सेक्शन में, पिन कर दिया है, वहां पर जाकर देखें ट्रू फॉल्स not given आप कैसे सॉल्व आउट कर सकते हैं। बहुत अच्छे तरीके से समझाया गया है बच्चे, जैसे मैं आपको ये वीडियो में समझाऊंगा एमसीक्यू। सेकंड is, ऐसी कौन सी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए अपने IELTS एग्जाम में, स्पेशल स्पीकिंग में एंड राइटिंग में, उसका लिंक भी आपको पिन कर दिया गया है कमेंट सेक्शन में। आफ्टर इस वीडियो को देखने के बाद वहां पर जाकर बच्चे जरूर देखिएगा। और मैं एक चीज़ का आपसे प्रॉमिस करता हूं बच्चे, ये एमसीक्यू देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि आपको कभी इन द फ्यूचर एमसीक्यू में प्रॉब्लम आनी चाहिए। अगर आपके एग्जाम में 10 एमसीक्यू आ रहे हैं रीडिंग में तो आपके 10 ही राइट होने चाहिए। दोनों स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो, एक साइड मेरा जो है ये पैराग्राफ है, ये मेरा पैराग्राफ है, यहाँ पर मेरे क्वेश्चंस हैं, यहाँ पर मेरे क्वेश्चन है। अब दोनों को सॉल्व आउट करेंगे, एक साइड क्वेश्चन देखेंगे, एक साइड हम पैराग्राफ देखेंगे बच्चे। तो मैंने ओनली 2 क्वेश्चन लिए हैं एमसीक्यू के, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि बहुत अच्छे तरीके से कि आपका रियल एग्जाम में भी, आपका मॉक टेस्ट में भी कभी गलत ना जाए। जब भी कोई आपसे पूछे आपका रीडिंग बेस्ट स्कोर कैसे बेस्ट गया, तो आप भी किसी बच्चे की हेल्प कर सकें। Because कहते हैं ना कि हम, अगर आप पंजाब से हो, सिख कल्चर से, तो हमेशा गुरुजी कहकर गए हैं कि कर भला हो भला। अगर आज आप किसी की हेल्प करते हो तो एक्सपेक्ट रखो कि आपकी भी कभी ना कभी बुरे वक्त में आपकी भी हेल्प डेफिनेटली 100% होगी। सिर्फ आपको दो जगह पर बिलीव रखना है। पहला तो आपको अपने गॉड में बिलीव रखना है, अपने भगवान में। सेकंड खुद के ऊपर बिलीव रखना है। ये अगर आप सेल्फ बिलीव रखकर कुछ भी करते हो तो मैं 100% प्रॉमिस करता हूं कि आप उस काम में सक्सेस हो जाओगे, गारंटी देता हूं इस काम की। तो प्लीज़ खुद पे विश्वास रखकर चक दो फट्टे, ठीक है। तो अभी हम एमसीक्यू के फट्टे चकेंगे बड़े अच्छे तरीके के साथ। चलो स्टार्ट करते हैं।
पहले मैं क्वेश्चन को अगर देखूं, मेरा जो करवाने का तरीका है, अगर मैं क्वेश्चन का फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन है इसको देखूं, choice the correct letter A and C, मुझे ए एंड सी से एक करेक्ट चूज करना है, क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट करना है कि एक्चुअल आंसर का फाइंड आउट क्या है। अगर मैं अगर एमसीक्यू करवाता हूँ जिन बच्चों को या कैसे भी करवाता हूँ तो मेरा बेस्ट ज़्यादा तरीका है। बेस्ट तरीका ये है, जब भी मैं एमसीक्यू करने बैठता हूँ तो मैं जस्ट पहले क्या करता हूँ, ओनली क्वेश्चन को रीड आउट करता हूँ। क्वेश्चन को मैंने रीड आउट किया करा। अब मेरा क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखो बच्चे, मेरा क्वेश्चन है where is the rice grown, कि राइस ग्रोन कहाँ होते हैं, राइट। अभी अगर मैं पैराग्राफ देखूं, all about rice, all about rice, अब ये ऑल अबाउट राइस मींस खाने की चीज़ों के बारे में बताया गया है। अब राइस हम घर में भी बनाते हैं, बहुत जगह पर होते हैं, बड़ी बड़ी सिटीज़ में, बड़े बड़े हमारे पंजाब से by grace of God foreign countries में भी राइस जाता है, ठीक है बच्चे। अब मैंने राइस के बारे में फाइंड आउट करना है। सबसे कॉमन चीज़ ध्यान से सुनना, सबसे बड़ी चीज़, आपने जब भी एमसीक्यू करने हैं ये A B C read out ही नहीं करना बच्चे, कांटा मार दो इसके ऊपर, आपने रीड आउट नहीं करना, आपने जस्ट क्वेश्चन को रीड आउट करना है। क्वेश्चन को रीड आउट करने के बाद आपने उसकी लोकेशन को फाइंड आउट करना है, उसके कीवर्ड्स को फाइंड आउट करना है। कीवर्ड्स फाइंड आउट कर लिया, उसकी लोकेशन फाइंड आउट कर ली, अब उसके ऊपर आपने क्या कर लगानी है, अपनी अंडरस्टैंडिंग, आपने अंडरस्टैंड करना है उसको, क्वेश्चन को, उस चीज़ को समझना है कि एक्चुअल में क्यों है, समझ में आया। अगेन आपको बता रहा हूं, आपने एमसीक्यू का क्वेश्चन को लेना है, उसके बाद आपने जाना है पैसेज में, उसकी लोकेशन में, उसके कीवर्ड्स के ऊपर, और कीवर्ड्स में भी आपने दो चीज़ों का ध्यान रखना है। जो चीज़ आपको दी गई है उसके ऊपर आपने पहले क्या चीज़ के ऊपर फोकस करना है। लोकेशन मुझे मिल गई, कीवर्ड्स मुझे मिल गए, राइट बच्चे। अब जो मेरा नेक्स्ट स्टेप है, जो मेरा नेक्स्ट स्टेप है, अब मुझे उसके बारे में वोकैबुलरी फाइंड आउट करनी है, उसका सिनोनिम फाइंड आउट करना है, उसकी वोकैब एंड सिनोनिम। आपको ये काम सिर्फ टेन टू फिफ्टीन सेकंड्स के अंदर करना है। टेन टू फिफ्टीन सेकंड्स के अंदर उसकी वोकैबुलरी एंड उसकी सिनोनिम्स को फाइंड आउट करना है। अब मैंने क्या किया, मैंने क्वेश्चन को उठाया, वेयर is rice grown, ठीक है। अब मैंने उसके ए बी सी ये जो थे मैंने रीड आउट नहीं किए, क्यों नहीं किए मैं आपको बताऊंगा। अब मैं इसकी लोकेशन को फाइंड आउट करता हूं अपने पैसेज में। तो स्टार्ट करते हैं, छोटा सा पैसेज ही है। The first rice may have the been grown in the East and South Asia as long as fifteen thousand year ago, कि जो राइस राइस थे ये ग्रोन होते थे ईस्ट एंड साउथ एशिया के अंदर कितने साल पहले, पंद्रह हजार साल पहले होते थे। When people begin a settle in the river deltas and domesticate wild rice, कि वो पीपल थे जो settle settle in the river deltas थे। Next today it's grown particularly everywhere. Today, अब मेरा क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हो गया आंसर।
ठीक है। Today it is grown practically everywhere, हर जगह पर वो चीज होती है, except Antarctica. Except Antarctica rice is grown on flooded and flooded land and on dry land. उसने क्या कहा, जो राइस ग्रोन होते हैं flooded land, flooded land means, flood land का मीन्स हड़ जमीन, जहां पर हड़ जमीन होती है वहीं पर ही हमें ये देखने को मिलते हैं। एंड ड्राई लैंड मतलब जहां पर सूखा होता है, सूखी जमीन होती है, तो वहीं पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, आपको ये चीज़ आप समझ में आ गई, या हमारा क्वेश्चन का आंसर यहाँ से स्टार्ट होता है। एंड नेक्स्ट देखा जाए, अब मुझे मेरा आंसर मिल चुका है। अगर हम देखा जाए तो टुडे यहाँ से मेरा आंसर स्टार्ट होता है, यहाँ पर ये चीज़ खत्म हो जाती है, राइट बच्चे। अब फाइंड आउट करते हैं इस चीज़ को। अब यहाँ पर देखा जाए, अब मैंने ये राइज कर दिया, रेज कर दिया। अब क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं। Question where is the grow rice grown. पहला क्वेश्चन था हम ऊपर से स्टार्ट करें या नीचे, चलो ऊपर से स्टार्ट करते हैं। एवरीवेयर, हर जगह पर हो जाते हैं, उसकी बात की गई है कहीं नहीं की गई। आप देख सकते हो पूरे पैराग्राफ में यहाँ से लेकर तो यहाँ पर आप रीड आउट कर सकते हो यहाँ तक, कहीं बात की है नहीं की, मीन्स मेरा ये आंसर नहीं है। Mainly on flood lands and coastal plains. अब यहाँ पर mainly flood lands, flood lands की बात की कि वहां पर होते थे। उन्होंने क्या कहा था कि हड़ की जमीन के ऊपर होते हैं या फिर सूखे की जमीन के ऊपर होते हैं। यहाँ पर dry land and flooded land, हड़ की जगह पर होते हैं या फिर सूखे की लाइन पर होते हैं, नहीं की। अब बी क्वेश्चन रह चुका है हमारे पास, ऑलमोस्ट एवरीवेयर। उसने क्या किया, ऑलमोस्ट एवरीवेयर। अब इसका आंसर क्या पर है, एक्सपेक्ट। आप यहाँ पर एक चीज देखिए, एक्सपेक्ट एंटार्क्टिका, इसका मतलब होता है ऑलमोस्ट, किसी से एक्सपेक्ट करना, अप्रॉक्सीमेटली करना, ये चीज़ एक अंदाजा लगाना, जैसे बोलते हैं एक अंदाजा लगाना कि यहाँ पर होता है। तो मीन्स मेरा जो सेकंड क्वेश्चन है, मैंने पहले स्टार्ट करने से पहले आपको बोला था वोकैब एंड सिनोनिम, दोनों चीज़ों के ऊपर फोकस करना है बच्चे। तो एक्सपेक्ट किया कि ऑलमोस्ट है तो वर्ड सेम ही ना, तो एवरीवेयर एवरी वर्ड कहीं पर यूज किया नहीं किया। Flood lands and coastal plains का यूज किया नहीं किया बच्चे, ओनली ऑलमोस्ट का यूज किया गया, एक्सपेक्ट ऑलमोस्ट। तो मेरा जो राइट आंसर है वो मेरा क्या है, मेरा राइट आंसर है is a B, B is a my correct answer, right बच्चे। अब नेक्स्ट बात करते हैं। Next, in the 2002 rice field and covered about, जो 2002 में था राइस की जो फील्ड्स थी उन्होंने कवर कर लिया था, अबाउट कितना एरिया कवर किया था 2002 में फील्ड्स राइस की जो थी प्लांट उसने कितना एरिया कवर कर लिया था।
चलो फिर स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन 2002 में मुझे इस चीज़ को फाइंड आउट नहीं करना, इस चीज़ को फिर मैंने कांटा मार दिया। अब मुझे इसकी लोकेशन को फाइंड आउट करना है। अब मेरी लोकेशन क्या है, 2002 कवर्ड अबाउट, मतलब उसने कितना कवर किया। दो चीज़ें मेरे कवर करनी है, एक तो कवर अबाउट एंड ये दो चीज़ें। 2002 चलो फाइंड आउट करते हैं, 2003 तो मिल गया, 2002 ये रहा। अब स्टार्टिंग से हम लोग क्वेश्चन को रीड करते हैं। In the year 2003 the world produce about 589 million tons of the paddy rice, the most that the about 534 million tons was grown in Asia. कहते हैं कि 2003 में 599 मिलियन टन्स था और एशिया के अंदर 534 मिलियन टन्स को ग्रोन किया गया। 534 मिलियन काफ़ी बड़ी अमाउंट है। बट इन 2002 मेरा क्वेश्चन का आंसर यहाँ से स्टार्ट होता है। In 2002 it is estimated that rice fields covered almost 1.5 million square kilometer land, कि 2002 में 1.5 मिलियन 1.5 million square metre kilometre land को कवर किया गया था। Again most those fields are in Asia around 1.3 million square metre. Means कि जो एशिया में 1.3 मिलियन स्क्वायर मीटर कवर किया गया था, बट 2002 में 1.5 मिलियन कवर किया गया। अब क्वेश्चन कंफ्यूजन आपको बताता हूं कि दो चीजें दी गई हैं, आप क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। यहां पर पहले क्वेश्चन का आंसर मैं क्लियर कर दूं 1.3 मिलियन स्क्वायर मीटर का, कि यहां पर अगर लिखा होता एशिया का नाम, क्वेश्चन के अंदर एशिया का नाम होता तो मेरा आंसर 1.3 आना था, 1.3 आना था अगर यहां पर क्वेश्चन में एशिया होता तो। बट यहाँ पर क्या पूछा गया है 2002 में, अगर 2002 की जगह पर एशिया लिखा होता तो मेरा क्वेश्चन का आंसर बी आना था, 1.3 million square metre land in China. But वहां पर चाइना की बात की गई है, यहाँ पर एशिया की बात की है। बट अगर करेक्ट आंसर की बात करूं, मेरा करेक्ट आंसर सीधा आपको मिल गया होगा। मेरा करेक्ट आंसर डायरेक्ट है, वो है ए, सॉरी ए नहीं है, सी। 1.5 million square kilometre land in the world, पूरी दुनिया के अंदर, पूरे वर्ल्ड में कितनी लैंड कवर की गई थी, 1.5 मिलियन, और 1.5 million square miles of land. Directly अगर कंफ्यूजन देखा जाए तो यहाँ पर स्क्वायर मील्स है, यहाँ पर स्क्वायर किलोमीटर है। यहाँ 2002 से आप कवर करके देखें तो यहाँ पर किलोमीटर है, किलोमीटर लैंड है। तो मेरा जो करेक्ट आंसर है वो इज है सी। आप लास्ट में आपको सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि आपने क्वेश्चन को रीड आउट करना है, उसकी वोकैब फाइंड आउट करनी है, लोकेशन फाइंड आउट करनी है, ये रीड आउट नहीं करना। पैराग्राफ रीड आउट कर कर उसकी लोकेशन एंड कीवर्ड्स फाइंड आउट कर कर उसके बाद आपने ए एंड बी आंसर को फाइंड आउट करना है बच्चे। तो सेम मे भी आपको समझ आया होगा कि एमसीक्यू को कैसे किया जाता है, कैसे बहुत अच्छे तरीके के साथ इसको मैं बेटर कर सकता हूँ अपने एग्जाम में। अगर आपका अब रॉन्ग हो रहा है तो एक्सपेरिमेंट जरूर करना इस चीज़ का, ना समझ आए कमेंट कर देना, नेक्स्ट वीडियो डेफिनेटली बनाएंगे। अगर उसके बाद भी ना समझ आए इंस्टाग्राम पे जाओ, मुझे फॉलो करो, वहाँ पर मुझे मैसेज करो, मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास दूंगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मैं लाइव आपको करके दिखाऊंगा। ये मेरा आपसे प्रॉमिस है बच्चे। मेरी तरफ से best of luck, God bless you. And इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, नेक्स्ट और भी बहुत कुछ आपके लिए है। तो खुश रहो हमेशा।